नमस्कार साथियों, मेरे YouTube channel CK Hindi Sagar में आप सभी का स्वागत है। आप लोग मंदाकिनी का यह तीसरा अध्याय पढ़ेंगे, श्रम की प्रतिष्ठा। श्रम की प्रतिष्ठा यानी श्रम का सम्मान, यानी जो हम परिश्रम करते हैं उसका सम्मान, श्रम की प्रतिष्ठा। देखिए, एक श्रम होता है, एक परिश्रम होता है। श्रम का अर्थ होता है मेहनत, लेकिन परिश्रम का मतलब होता है कठिन मेहनत। तो आप लोग श्रम की प्रतिष्ठा पढ़ेंगे, श्रम का जो सम्मान है, जो मेहनत करते हैं उसका सम्मान जो है उसके विषय में आज आप लोग पढ़ेंगे विद्यार्थी। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अब आप लोग पढ़ेंगे ध्यानपूर्वक। कहा कहा जाता है कहा जाता है यह पृथ्वी शेषनाग के मस्तक पर स्थित है। कहा जाता है कि यह पृथ्वी शेषनाग के मस्तक पर स्थित है। अगर अगर शेषनाग का आधार टूट जाए, अगर शेषनाग का आधार टूट जाए तो पृथ्वी स्थिर नहीं रह सकेगी। पृथ्वी स्थिर पृथ्वी स्थिर नहीं रह सकेगी। हमने सोचा यह शेषनाग कौन है, हमने सोचा यह शेषनाग कौन है। ध्यान में आया, दिन भर शारीरिक श्रम करने वाले, दिन भर शरीर से मजदूरी करने वाले मजदूर जो किस्म किस्म की पैदावार करते हैं, जो अलग अलग प्रकार का अन्न उगाते हैं, वे वे शेषनाग हैं। सबका आधार उन मजदूरों पर है। सबका आधार, सबका मेन जड़ कौन है? मजदूर। मजदूर नहीं रहेंगे तो कोई भी अन्न नहीं पा सकेगा। सबका आधार उन मजदूरों पर है, इसलिए भगवान ने मजदूरों को कर्मयोगी कहा है। क्या कहा है भाई? भगवान ने मजदूरों को कर्मयोगी कहा है। लेकिन सिर्फ कर्म करने से, लेकिन सिर्फ कर्म करने से, लेकिन सिर्फ कर्म, लेकिन सिर्फ कर्म करने से कोई कर्मयोगी नहीं होता। आपने काम कर दिया तो कर्मयोगी नहीं हो गए। देश में कुछ मजदूर, देश में कुछ मजदूर खेतों पर काम, खेतों पर काम करते हैं। सभी लोग देख पा रहे हैं। देखिए यहाँ पे कर्म करने, यहाँ देखिए, लेकिन सिर्फ कर्म करने से कोई कर्मयोगी नहीं होता। देश में कुछ मजदूर खेतों पर काम करते हैं, कुछ रेलवे में काम करते हैं, कुछ कारखाने में काम करते हैं, दिन भर मजदूरी करते हैं और अपने पसीने से रोटी कमाते हैं। जो व्यक्ति अपने पसीने से रोटी कमाता है वह धर्म पुरुष हो जाता है। क्या? जो व्यक्ति अपने परिश्रम से, क्या भाई, जो व्यक्ति अपने परिश्रम से और अपने पसीने से। बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? देखिए फिर से, जो उसके जीवन में देख सक देख सकते हैं आप फिर से, जो व्यक्ति पसीने से रोटी कमाता है, कहने मतलब परिश्रम करता है और फिर खरीद कर खाता है। कहने मतलब यह है विद्यार्थियों, आप लोग देख पा रहे हैं जैसा देख सकते हैं फिर से यहाँ से कुछ कारखाना कुछ कारखाने में काम करते हैं और कुछ दिन भर मजदूरी करते हैं और अपने पसीने से रोटी कमाते हैं, यानी पैसा कमाते हैं। जो व्यक्ति अपने पसीने से रोटी कमाता है, यानी मेहनत करता है, उससे खरीदता है और खाता है, या मेहनत, या फिर समझ लीजिए कि मेहनत करता है, भाई मेहनत करेगा तभी तो पैसा पाएगा। वह व्यक्ति क्या है? वह व्यक्ति धर्म पुरुष हो जाता है। उसके जीवन में पाप का आसानी से प्रवेश नहीं हो सकता। कौन? जो व्यक्ति कर्म करता है, जो व्यक्ति परिश्रम करता है, उसके जीवन में उसके जीवन में पाप का आसानी से प्रवेश नहीं हो सकता। यानी कर्म करने वाले के जीवन में पाप दो कदम दूर ही रहेगा। दिन भर काम कर लिया तो रात को गहरी नींद आती है। कौन? परिश्रमी व्यक्ति को। दिन भर कम दिन भर कर्म कर लिया तो रात क्या आएगी? गहरी नींद आएगी। न दिन में पाप करने के लिए समय मिलता है, न रात को कुछ सूझता है। भाई यदि काम करके आएंगे तो आपको गहरी नींद लग जाएगी, तो आप दिन में न समय आपको मिलेगा पाप करने के लिए और न रात को कुछ सूझेगा। रात को बस सोएंगे क्योंकि आपने दिन भर परिश्रम किया है। आप लोग आगे देख पा रहे हैं जैसा, क्योंकि क्योंकि थका मादा शरीर आराम चाहता है। क्यों कुछ सूझेगा नहीं? क्योंकि जो शरीर है वह थक गया है, वह आराम चाहता है, उससे नींद की ज़रूरत होती है। जिस दिन में, जिस जीवन में, जिस जीवन में पाप चिंतन की गुंजाइश न हो, जिस जीवन में पाप चिंतन मतलब पाप का विचार गुंजाइश न हो, उसे धार्मिक जीवन होना चाहिए। कहने का मतलब जो पाप के विषय में नहीं सोचता उसका जीवन क्या होना चाहिए? धार्मिक। पर ऐसा अनुभव नहीं हो रहा है, लेकिन ऐसा अनुभव नहीं हो रहा है। आगे देख पा रहे हैं सभी लोग, अनुभव तो यह है कि जो काम नहीं करते, अनुभव तो यह है कि जो काम नहीं करते उनके जीवन में तो पाप ही है। भाई जो काम नहीं करेगा तो वह वे क्या करेंगे? वे पाप ही करेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, यदि आपका दिमाग खाली है, यदि आप कुछ नहीं कर रहे हैं, कहने का मतलब तो आपके मन में कुछ ना कुछ आएगा। यदि आप कोई काम कर रहे हैं तो आप केवल उसी काम पे ध्यान देंगे। तो खाली दिमाग शैतान का घर होता है, आप सभी लोग जानते हैं। तो आप लोग आगे देखेंगे, उनके जीवन में तो पाप ही है।
पर उन पापों ने मजदूरों के जीवन में प्रवेश कर लिया है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अनुभव तो यह कि जो काम नहीं करते, जो काम नहीं करते उनके जीवन में पाप ही है। उन मजदूरों, उन पापों ने मजदूरों के जीवन में प्रवेश कर लिया। समझ पा रहे हैं सभी लोग? देखिए यहाँ से, जो काम नहीं कर रहे हैं उनके जीवन में क्या है भाई? पाप है। अब पाप है तो मजदूरों के जीवन में, अब पाप क्या करता है? मजदूरों जीवन में प्रवेश कर लेता है। कौन? जो काम नहीं करेंगे। काम नहीं करेंगे तो जो पाप होगा वह क्या करेगा? मजदूर के जीवन में प्रवेश कर लेगा। बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? बात को यहाँ समझिएगा। जो काम नहीं करेंगे तो क्या होगा? उनके जीवन में पाप आ जाएगा, ठीक है। और जो पाप होगा वो मनुष्य के जीवन में प्रवेश कर लेगा, ठीक है। कई प्रकार व्यसन उनमें होते हैं। बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? ध्यान दीजिएगा अच्छे से। व्यसन मतलब होता है बुराइयां, यानी बुरी आदत। कई प्रकार के उनमें, कई प्रकार के बुरी आदत उनमें होते हैं। देख पा रहे हैं सभी लोग, कई प्रकार के बुरी आदत उनमें होते हैं। किनमें? जो काम नहीं करेंगे, ठीक है। यानी यानी केवल श्रम करने से कोई कर्मयोगी नहीं होता। केवल आप परिश्रम कर लेंगे तो आप कर्मयोगी नहीं कहलाएंगे। बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? तो आगे आप लोग देखेंगे, जो जो श्रम टालता है, यानी मेहनत को टाल देता है कि हम कल या मतलब यह काम कल करेंगे, वह तो कर्मयोगी है ही नहीं। कहने मतलब क्या है? जैसे कि काम यदि केवल काम कर रहे हैं तब पर भी आप कर्मयोगी नहीं हैं, लेकिन जो कह लेकिन जो कह दे रहे हैं कि हम इस इस कार्य को कल करेंगे, वह वह क्या है? देखिए उनके लिए कहा जा रहा है वह तो कर्मयोगी है ही नहीं, वो तो एकदम नहीं है कर्मयोगी। जो काम को टाल देते हैं उनके जीवन में पाप है। क्या है? केवल पाप है। तो आश्चर्य नहीं है, यह बात आश्चर्य भी नहीं है। भाई काम नहीं कर रहे हैं तो पाप है, तो ये आश्चर्य की बात भी नहीं है, क्योंकि उनके पास समय खाली पड़ा है। फाजिल का अर्थ क्या होता है? फाजिल का अर्थ है खाली। देख पा रहे हैं सभी लोग, क्योंकि उसके पास मतलब क्या है, देखिए आश्चर्य की बात नहीं है। क्यों आश्चर्य की बात नहीं है? क्योंकि उसके पास समय क्या है? खाली है। वो पाप कर सकता है। जो काम नहीं कर रहा है वह पाप तो कर ही रहा है, क्योंकि उसका समय जो है वह क्या है? वह खाली है। जहाँ समय फाजिल पड़ा हो, यानी जहाँ पर समय खाली पड़ा हो, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यह आप लोग देख रहे हैं इसको, इस अध्याय को। यह अध्याय का शीर्षक क्या है? श्रम की प्रतिष्ठा, यानी परिश्रम का सम्मान। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पे यह व्यक्ति परिश्रम कर रहा है, कपड़े को धो रहा है। देखिए यहाँ पे कुछ ले जा रहा है और देखिए यहाँ पे कुम्हार है, कुछ बना रहा है। जैसा कि देख रहे हैं आप लोग, पेज दस तक, हाँ पेज चौदह तक आप लोगों ने पढ़ लिया है। अब आपको ले लेकर चलते हैं अगले पेज पर। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, पहला पेज, चलते हैं हम आपको लेकर अगले पेज पर। वहाँ शैतान काम शुरू होता है। जैसा कि आप लोगों ने अभी पीछे पढ़ा, जहाँ समय खाली पड़ा हो वहाँ शैतान का काम शुरू होता है। भाई जहाँ समय क्या है, जहाँ आपका समय खाली है, आप खाली हो गए हो, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ शैतान का काम शुरू हो जाएगा। यदि आप खाली हो गए हैं तो आपका जो, तो आप वहाँ पे क्या होगा, वहाँ शैतान का काम शुरू होगा। यदि आप खाली हो गए तो वहाँ पे शैतान का काम चालू होगा। इसीलिए फुर्सती लोगों के जीवन में, इसीलिए फुर्सती लोगों के जीवन में, कहने मतलब जो काम नहीं कर रहे हैं, जीवन में पाप दिखता है। क्या दिखता है? पाप। इसीलिए फुर्सती लोगों के जीवन में पाप दिखता है। भाई भाई काम नहीं कर रहे हैं तो शैतानी का, शैतानी काम चालू हो जाएगा। और फिर वहाँ पे क्या होगा, वहाँ केवल पाप दिखेगा। भाई शैतानी शक्ति आ गया, अब आप काम नहीं कर रहे हैं तो शैतानी शक्ति आ गया, तो पाप तो करेंगे ही। तो आश्चर्य नहीं है, यदि ऐसा कर रहे हैं तो आश्चर्य भी नहीं है, क्योंकि आप खाली हैं, खाली हैं तो शैतान आपके अंदर प्रवेश कर लिया और यह बात आश्चर्य भी नहीं है। पर मजदूरी करने वाले के जीवन में पाप दिखता है। देखिए, परंतु यानी परमेश्वर परंतु होता है, परंतु मजदूरी, परंतु मजदूरी करने वाले के जीवन में पाप दिखता है कि क्या करे फटाक से, मतलब जल्द से कुछ मिल जाए। तो सोचना चाहिए कि ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि वे कर्म को पूजा नहीं समझते। कहने का मतलब जो काम को नहीं करते हैं, जो काम नहीं करेंगे तो भाई क्या होगा, उनके उनके अंदर शैतान आ जाएगा और शैतानी काम करेंगे। उसके बाद उनको बस केवल पाप दिखेगा। भाई काम नहीं कर रहे हैं तो पाप दिखेगा, और ये आशा की बात भी नहीं है। और आशा की बात नहीं है तो जो मजदूरी करने वाले जो हैं उनमें क्या, उनके, उनमें क्या दिखेगा, उनके जीवन में बस पाप दिखेगा। ठीक है, तो ऐसा सोच रहे हैं तो ऐसा क्यों होता है? तो सोचना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है भाई। ऐसा इसलिए होता है कि वे कर्म को पूजा नहीं समझते। कौन? जो कर्म को छोड़ देते हैं। कर्म लाचारी से करना पड़ता है, कर्म लाचारी से करना पड़ता है, लाचार होकर करना पड़ता है काम।
इसीलिए करते हैं, मतलब उनका सोच है जो कर्म को नहीं करते। वे अगर काम से मुक्त हो सके तो बहुत जल्दी राजी हो जाएंगे। कौन? जो काम नहीं करना चाहते हैं। यदि उन्हें कोई कह देगा कि काम मत करो तो बहुत खुश हो जाएंगे, कोई बात नहीं, नहीं करेंगे। सच्चे कर्मयोगी की हालत नहीं होती, सच्चे कर्मयोगी की यह हालत नहीं होती, यानी जो यानी जो सच्चा काम करने वाला होता है उसका यह हालत नहीं होता, उसके अंदर पाप नहीं आता, उसको पाप कुछ नहीं दिखता। लेकिन जो काम को छोड़कर जाने वाला है उसके अंदर पाप अवश्य दिखता है, क्योंकि उसके अंदर शैतान प्रवेश कर लिया है। जैसा कि मैंने बताया कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। आप लोगों ने इस बात को समझा। अब आगे देखेंगे, देखिए आगे से, आज देहाती लोग भी कहते हैं, आज देहाती लोग भी कहते हैं जो गांव में रहते हैं देहात में, हमारे बच्चों को पढ़ाई लिखाई मिलनी चाहिए। तालीम मीन्स क्या होता है? तालीम अर्थ है पढ़ाई लिखाई। हमारे बच्चों को पढ़ाई लिखाई मिलनी चाहिए। पढ़ाई लिखाई किस लिए मिलनी चाहिए? अब आगे देखिए किस लिए मिलनी चाहिए, उनकी सोच क्या है। इसलिए नहीं कि लड़का ज्ञानी बनेगा, इसलिए नहीं कि लड़का ज्ञानी बनेगा, मतलब जो गांव के लोग हैं वे क्या सोचते हैं कि पढ़ाई मिलनी चाहिए, लेकिन इसलिए नहीं कि मेरा बच्चा, मेरा लड़का ज्ञानी बन जाए, धर्म ग्रंथ धर्म ग्रंथ पढ़ सकेगा, मतलब ये भी नहीं सोचते कि वह धर्म ग्रंथ को पढ़े और जीवन में हर एक काम विचारपूर्वक करेगा, ये अभी वो नहीं सोचते। कौन? गांव के व्यक्ति। तो फिर सोचते क्या है? अपितु यानी बल्कि, अपितु इसके लिए कि लड़कों को नौकरी मिलेगी, इसलिए कि लड़के को नौकरी मिलेगी, और हम जैसे दिन भर खटते हैं वह वैसे उसे खटना नहीं पड़ेगा। कौन सोचता है? जो गांव का व्यक्ति होता है वह अपने बच्चों को पढ़ाना चाहता है, लेकिन इसलिए नहीं कि ज्ञानी बन जाए, धर्म का ग्रंथ, धर्म ग्रंथ पढ़े और अच्छा अच्छा काम करे, मतलब विचारपूर्वक काम करे। बस वह इतना सोचता है कि मेरा जो लड़का है वह नौकरी करे, और जैसे हम दिन भर खट रहे हैं वैसे न खटना पड़े। यह गांव की व्यक्तियों की सोच है। मजदूर ऐसा सोचते हैं, मजदूर ऐसा सोचते हैं, इसी प्रकार सोचते हैं। काम के प्रति ऐसी घृणा मजदूरों में है, काम न करने वालों में तो है ही। जो काम कर रहे हैं उनमें उन्हें भी घृणा है काम करने से, क्योंकि उन्हें सम्मान नहीं मिलता। काम न करने वाले में तो है ही भाई, जो काम नहीं कर रहे हैं उन्हें तो काम और बुरा लगता है। तो आगे आप लोग देख सकते हैं, दिमागी काम करने वाले, दिमागी काम करने वाले लोग मजदूरों को नहीं समझते हैं। जो दिमाग से काम करते हैं, बस पेन से काम करते हैं, वे क्या करते हैं, वे क्या समझते हैं मजदूरों को? नीच, यानी सबसे घटिया इंसान। थोड़े से काम लेने के लिए जितनी मजदूरी देनी पड़ेगी उतनी देंगे। थोड़ा सा काम करना है तो जितना देना रहेगा उतना ही देंगे।
परंतु ज़्यादा से ज़्यादा काम लेंगे, अधिक काम लेना चाहेंगे। कौन? दिमागी लोग। ऐसी वृत्ति बन गई है, ऐसी भावना बन गई है समाज में। इसका अर्थ यह हुआ कि उन्हें काम से नफरत ही है कि नहीं? आप लोग समझ पा रहे हैं जैसे दिमागी वालों को। इसका अर्थ हुआ कि उन्हें काम से नफरत ही है। क्यों? क्योंकि अधिक से अधिक काम लेना चाहते हैं वो लोग। मजदूरों को भी काम से नफरत है, मजदूरों को भी काम से नफरत है। वह मजदूरी तो करता है, परंतु उसमें परंतु उसमें उसे गौरव नहीं लगता। मजदूर को इसलिए काम से नफरत है क्योंकि वह मजदूरी तो करता है, लेकिन उसमें उसे गौरव सम्मान नहीं मिलता। बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। आगे देखेंगे देखेंगे। रामायण में रामायण में भी एक कहानी है। रामायण में भी एक कहानी है, अच्छी है, सुनने लायक है। राम जी का वनवास हुआ तो सीता जी ने कहा, राम जी का वनवास हुआ तो सीता जी ने कहा, मैं भी जाऊंगी। कहाँ? वनवास। उन्हें आदत तो नहीं था, उन्हें आदत तो नहीं थी ऐसे जीवन की कि नहीं सीता जी को, परंतु उन्होंने निश्चय किया था कि जहाँ राम जी वहाँ मैं। जब कौशल्या ने सुना तो सीता जाना कैसे होगा। जब कौशल्या सुनी तो उन्होंने बोली कि सीता वहाँ कैसे जा सकती है। आगे आगे देखेंगे आप लोग। मैंने उसे दीप की भांति भी जलाने, मैंने उसे दीप की भांति भी जलाने न दी। देखिए क्या कर रही हैं, मैंने तो उसे दीप की भांति भी जलाने नहीं दी, अर्थात मैंने उसे जरा सा भी कष्ट पीड़ा नहीं दिया। मैंने तो उसे दीप की भांति भी जलाने जलाने न दी थी, जलाने न दी, अर्थात देखिए इसका अर्थ क्या निकल गया है, यहाँ भी काम की प्रतिष्ठा नहीं मानी गई। कहने मतलब उन्होंने मना किया कि मतलब कि कैसे जाएंगी, मैंने इसे कभी पीड़ा नहीं दिया। तो इसमें यह काम नहीं है, यह क्या है, यह अच्छाई है। इसमें अच्छाई भी यह है कि इसमें अच्छाई भी इसमें अच्छाई भी है कि इसमें अच्छाई भी है कि ससुर के घर लड़की गई तो उसे बेटी समान माना। इसमें अच्छाई है कि भाई जो लड़की गई ससुर घर तो उसने क्या माना, उसे बेटी माना, पर मेहनत को हानि माना गया। मेहनत क्या है, हानि माना गया। वहाँ जो काम कर रही है वह क्या है, वह हानि माना जा रहा है। यह इसमें दिखता है, यह इसमें दिखता है। धर्मराज ने राजसूय यज्ञ किया था, कृष्ण भी वहाँ गए थे। देखिए यह कहानी बहुत ज़बरदस्त है। धर्मराज ने राजसूय यज्ञ किया था, कृष्ण भी वहाँ कृष्ण भी वहाँ गए थे। कहने लगे मुझे भी काम दो। किसने बोला? कृष्ण भगवान ने बोला। किससे? धर्मराज से। धर्मराज ने कहा आपको क्या आपको क्या काम दे, आपको क्या काम दे आप।
उसके बाद आगे फिर चलेंगे। जैसे जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, यह अध्याय आप लोगों ने भली भांति पढ़ा और समझा। देखिए यहाँ पे चित्र मनोरम है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। अब आपको ले चलते हैं अगले पेज पर। अंत में क्या था आप? आपको ले चलते हैं अगले पेज पर। आ गए हैं, आ गए हैं। आप तुम्हारे लिए पूज्य हैं। कौन बोला? धर्मराज ने बोला। क्या बोला? आप हमारे लिए पूज्य हैं, आदरणीय हैं, आपके लायक हमारे पास कोई काम नहीं है। किसने बोला? धर्मराज ने बोला कि आपके लायक मेरे पास कोई काम नहीं है। भगवान ने कहा आदरणीय है। भगवान भगवान ने कहा, भगवान ने कहा, भगवान ने कहा आदरणीय है तो क्या नालायक हैं? मतलब भगवान जी ने धर्मराज से बोला कि यदि मैं आपका आदरणीय हूँ, यदि मैं आदरणीय हूँ तो नालायक नहीं हूँ ना। तो वही कर रहे हैं कि भगवान ने कहा आदरणीय है तो क्या नालायक हैं, मतलब कामचोर हैं। हम काम कर सकते हैं, हम काम कर सकते हैं, हम काम कर सकते हैं। तो धर्मराज ने कहा, धर्मराज ने क्या बोल दिया? आप ही काम ढूंढ लीजिए। किनसे बोले? कृष्ण भगवान से बोले। भगवान ने काम लिया, तो भगवान ने काम लिया जूठी पत्तल उठाने का और पोछा लगाने का। धर्मराज ने बोला कि आपको जो काम अच्छा लगे वह आप काम करिए, परंतु आप मेरे आदरणीय हैं, मैं आपको काम नहीं दे सकता। तो भगवान ने क्या किया? जूठी पत्तल और पोछा लगाने का काम लिया, क्योंकि वहाँ पे क्या हो रहा था? रासु यज्ञ, वहाँ पे खाना पीना का भी व्यवस्था था। ज्ञानी तो खा सकते हैं, ज्ञानी तो खा सकते हैं और आशीर्वाद दे सकते हैं, काम नहीं कर सकते। ज्ञानी खा सकते हैं, आशीर्वाद दे सकते हैं, काम नहीं कर सकते। अगर कोई सवेरे उठकर पिसता है तो वह ज्ञानी नहीं, मजदूर कहलाएगा। अगर कोई सुबह उठेगा और पीसेगा तो उसे क्या कहेंगे? उसे ज्ञानी नहीं कहेंगे, मजदूर कहेंगे। ज्ञानी को, योगी को काम नहीं करना चाहिए। ज्ञानी को, योगी को काम नहीं करना चाहिए। बूढ़े को काम से मुक्त रहना ही चाहिए। जो वृद्धावस्था को प्राप्त हो गया है, बूढ़ा गया है, उसे काम से मुक्त रहना चाहिए, काम से स्वतंत्र रहना चाहिए, यानी काम को नहीं करना चाहिए वृद्ध व्यक्ति को। बूढ़े व्यक्ति, बूढ़े को काम देना कठोरता होगी, निष्ठुरता यानी कठोरता। बूढ़े को काम देना कठोरता होगी, यानी बूढ़ा, बच्चा, योगी, ज्ञानी, व्यापारी, वकील, अध्यापक, विद्यार्थी, किसी को काम, किसी को काम नहीं करना चाहिए।
यानी मतलब एक समझ रहे हैं आप लोग, जैसे एग्जाम्पल दिया जा रहा है, एग्जाम्पल दिया जा रहा है, जैसे उदाहरण दे रहे हैं, उदाहरण क्या किसी को काम नहीं करना चाहिए, इतना बेकार वर्ग खड़ा हो जाएगा, इतना बेकार वर्ग खड़ा हो जाएगा तो बेकारी बढ़ेगी। अगर ऐसा होता है तो काम नहीं करता, अगर ऐसा होता कि जो काम नहीं करता, देखिए सभी लोग फिर से, इतना बेकार, इतना बेकार वर्ग खड़ा हो जाएगा, आप लोग देख पा रहे हैं जैसा, देखिए यहाँ से इतना बेकार वर्ग खड़ा हो जाएगा जो बेकारी बढ़ेगी, मतलब काम कुछ नहीं होगा, बेकारी बढ़ेगी बस। अगर ऐसा होता है कि जो काम नहीं करता, अगर ऐसा होता कि जो काम नहीं करता वह खाता भी ना, मतलब अगर ऐसा हो जाता कि जो काम नहीं कर रहा है वह खाए भी ना, तो ठीक था, तो ठीक था, तो मतलब सही था, काम नहीं कर रहा मत खाए तो ठीक था, परंतु वह अधिक खाने को मांगता है, न काम न करने वाला अधिक खाने को मांगता है। ऐसी समाज रचना जहाँ हुई, मतलब जैसे, मतलब ऐसी बात जहाँ समाज में बन गया, वहाँ मजदूर समझेंगे, वहाँ मजदूर समझेंगे, यानी समझते हैं क्या हमें काम करने से छुट्टी मिले तो अच्छा होगा। भाई जो काम नहीं कर रहे हैं, नहीं क्या अगर कोई काम, कोई काम दे देगा तो फिर क्या सोचेंगे, हमको काम अगर ना मिले तो क्या बहुत अच्छा रहेगा, भाई काम तो करना चाहते ही नहीं है। ऐसा समाज जहाँ लाचारी से काम होता है, ऐसा समाज जहाँ लाचारी से काम होता है, बेबसी से, तो उसमें कर्मयोगी हो ही नहीं सकते। ठीक है, ऐसा समाज जहाँ लाचारी से काम होता हो, व्यवस्था से, उसमें कर्मयोगी हो ही नहीं सकते। किसमें? समाज में। जो काम टालते हैं, जो काम नहीं करते, उनका जीवन धार्मिक होता ही नहीं। भाई आप काम नहीं करेंगे और काम को टाल देंगे तो उनका जीवन क्या है? धार्मिक नहीं है, अधार्मिक है। इस कारण अपने समाज में श्रम की प्रतिष्ठा नहीं है, परिश्रम का सम्मान नहीं है। आगे देखेंगे, काम न करने का एक कारण यह है कि जो दिमागी काम करते हैं, काम न करने का एक कारण यह है कि जो दिमागी काम नहीं करते हैं उन्हें दिमाग का काम की महत्ता इतनी बड़ी दी है, उन्हें दिमागी काम की महत्ता इतनी बड़ी दी गई है कि उसे हजार, उसे हजार रुपये देना ही उचित मानेंगे। काम न करने का एक, काम न करने का एक कारण यह है, क्या है, जो दिमागी काम करते हैं उन्हें दिमाग की महत्ता इतनी बड़ी दी है, उसे हजार रुपये देना उचित मानेंगे, मतलब उसको अधिक पैसा दे देंगे जो दिमागी काम करते हैं, और श्रम करने वाले को कम से कम जितना दे सकेंगे। सभी लोग देख पा रहे हैं क्या कि जो दिमाग से काम करते हैं उन्हें हजार रुपया भी दे देंगे, लेकिन जो परिश्रम करने वाले हैं उन्हें कम से कम जितना दे दें, सौ पचास दो सौ, उतना देने की कोशिश करेंगे।
शारीरिक श्रम की प्रतिष्ठा न मानो। शारीरिक परिश्रम जो जो शरीर से परिश्रम हो रहा है, रियाज हो रहा है, तो उसकी बात कर रहे हैं। शारीरिक श्रम की प्रतिष्ठा न मानो, परंतु महात्मा गांधी तो दिमाग दिमागी काम करते थे। परंतु महात्मा गांधी जी दिमागी काम करते थे, फिर भी थोड़ा सा समय निकाल कर वे सूत ही का पिया करते थे। कहने मतलब दिमाग से भी काम करिए और अपने शरीर से भी काम करिए, उसे क्या कहेंगे? उसे कर्मयोगी कहेंगे। काम की इज्जत करनी चाहिए, काम कोई भी हो, छोटा या बड़ा, उसको इज्जत देना चाहिए, चाहे कोई व्यक्ति हो, चाहे आप स्वयं कर रहे हो। अगर हर काम की इज्जत नहीं करेंगे तो बड़ा भारी धर्म कार्य खो देते हैं। क्या करा है लेखक? क्या अगर आप काम को इज्जत नहीं देंगे तो बड़ा भारी धर्म कार्य खोते हैं। बहुत बड़ा आप धर्म खो रहे हैं, काम को जो इज्जत नहीं दे रहे हैं। ऐसा समझना चाहिए, ऐसा ही समझना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं, भारी बहुत बड़ा धर्म आप क्या कर रहे हैं, धर्म कार्य खो रहे हैं। काम को इज्जत नहीं दे रहे हैं तो क्या खो रहे हैं, बहुत बड़ा धर्म का कार्य खो रहे, धर्म का कार्य खो रहे हैं। ठीक है भाई, यदि आप काम, काम को इज्जत नहीं देंगे तो क्या खो रहे हैं, धर्म कार्य, धर्म कार्य आप खो रहे हैं। जो काम को आप इज्जत नहीं दे रहे हैं। हर काम बड़ा होता है, हर काम छोटा होता है, लेकिन हर काम का इज्जत होना चाहिए। श्रम करने वाले को भी दिमाग है। देखिए, श्रम करने वाले को भी दिमाग है, जो मजदूरी करते हैं उनके दिमाग है, और दिमागी काम करने वालों को भी हाथ दिए हैं। जो काम कर रहे हैं उन्हें भी दिमाग है, और जो दिमाग से काम कर रहे हैं उन्हें भी हाथ है। दोनों को काम करना चाहिए, तो दोनों को काम करना चाहिए, दोनों का इज्जत बढ़ेगी, दोनों की इज्जत बढ़ेगी, प्रतिष्ठा बढ़ेगी। इनका भी बढ़ेगा इज्जत, इनका भी बढ़ेगा। किसका? दिमाग वाले का भी, परिश्रम करने वाले का भी। आगे देखेंगे, दिमागी काम, दिमागी काम और श्रम के मूल्य में अंतर है। दिमाग से काम करेंगे और श्रम के मूल्य में अंतर है। ये बैठे बैठे करेंगे और इसे आपका शरीर करेगा, यहाँ दिमाग करेगा, यहाँ पे शरीर करेगा, अंतर है। यह ठीक नहीं है। श्रम की प्रतिष्ठा कायम करनी है, यानी जो आप परिश्रम जो रियाज कर रहे हैं, यदि उसका प्रतिष्ठा बनाना आपको है तो कीमत में अधिक फर्क नहीं करनी चाहिए। बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? यदि आपको प्रतिष्ठा बनाना है, मेहनत का सम्मान बनाना है, मेहनत करने वालों को सम्मान बनाना है, तो क्या कीमत में अधिक फर्क नहीं करना चाहिए। यदि यदि हज़ार रुपये दे रहे हो दिमाग वाले को, तो परिश्रम करने वाले को भी हज़ार रुपया के आसपास दीजिए। कहने मतलब यह है।
शारीरिक श्रम करने वाले को हम नीच मानते हैं। क्या उसको नीच मानते हैं जो शरीर से कर्म करता है। सफाई कर्मचारी ने, सफाई कर्मचारी को अगर एक दिन भी छुट्टी दे दो तो सारा शहर गंदा हो जाएगा। इतना तो उपकारी है, इतना तो उपकारी है। अगर काम देखिए काम कर देता है तो शहर साफ रहता है, यदि एक दिन छुट्टी दे दें क्या हो जाएगा? सारा शहर गंदा हो जाएगा। इतना जो उपकारी है उससे हम नीच मानते हैं। इतना उपकार करने वाला जो व्यक्ति है उसे हम क्या मान देते हैं? उसे नीच मान देते हैं। न उसे इज्जत देते हैं, न प्रतिष्ठा देते हैं, न सम्मान देते हैं। इसलिए दो बातें होनी चाहिए, हर एक को थोड़ा थोड़ा श्रम करना ही चाहिए, यानी हर व्यक्ति को थोड़ा सा न अधिक तो थोड़ा सा परिश्रम अवश्य करना चाहिए। अगर हम बिना काम किए खाते हैं तो, यदि हम बिना काम किए खाते हैं तो हमारा जीवन पापी बनता है। क्या बनता है? पापी बनता है। यदि हम बिना काम किए खाएंगे तो क्या होगा? हमारा जीवन पापी बन जाएगा। दूसरी चीज़, कामों का मूल्य समान होना चाहिए, चाहे दिमागी हो चाहे शारीरिक हो, उसका जो दाम है उसका समान होना चाहिए। यदि दिमाग वाला को दिया जा रहा है एक हज़ार, तो जो शरीर से काम कर रहा है उसे भी एक हज़ार के आसपास देना ही चाहिए। जब यह होगा तब श्रम की प्रतिष्ठा होगी। जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं, इसके लेखक कौन है? विनोबा भावे। आप लोग वीडियो को रोक करके इस शब्दार्थ को लिख लीजिएगा। जल्द ही आप लोगों को अगले वीडियो में आप लोगों के पास प्रश्न उत्तर पहुंच जाएगा। जैसा कि आप लोग इस अध्याय को पढ़े हैं, अध्याय का नाम है श्रम की प्रतिष्ठा। आप लोगों ने भली भांति पढ़ा, समझा और आनंद का अनुभव किया। जल्द ही मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा।